हेलो पैरे बच्चो स्वागत आपका हमारे यूटूब चैनल पर आज हम कच्छा च्यार और पांच प्रियास गणित कारी पुस्ति का दोहजार चोविस पच्चिस के लिए उसमें कारिये पत्रग 20 हल करेंगे अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर करना चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना अपने दोस्तों के साथ सेयर करना तो चलो आएए देखते हैं कारी पत्रग 20 में दक्सता है देनिक जिवन की सम पहला है ककसा 2 में 46 लड़के और 38 लड़किया है तो बताजिक ककसा में कुल कितने बच्चे हैं तो हम यहां करेंगे कूल बच्चे बराबर 46 लड़के हैं और 38 लड़किया हैं इनको जोड़ेंगे तो 8 और 6 14 का 4 आसिल की 1 4 और 37 और एक आसिल की आठ 84 बच्चे है अगला है एक बस में 52 यात्री बठे थे उन में से 24 यात्री उतर गए तो बताईए अब बस में कितने यात्री रहे तो बस में 63 यात्री 52 बठे थे 24 उतर गए तो गटा देंगे दो में से 4 नहीं जा रहा है यहां से एक हासिल की ले लेंगे उधार ले लेंगे तो ये 12 में से 4 गए 8 ये रहेगा 4 में से 2 गए 2 28 या 3 बस में 6 रहे है अगला है तीसरा एक किताब की कीमत 45 रुपे और कोपी कीमत 25 रुपे है तो बताए किताब और कोपी खरीदने के लिए कितने रुपे देने होंगे तो यहां लिखेंगे रुपे ये देने होंगे बराबर 45 किताव के और 25 कोपी के 5 और 5 दस की सुनने आसिल की 1 4 और 2 6 और 1 आसिल की 7 70 रुपे देने होंगे अगला है च्यार का एक लड़के के पास 68 रुपे है वह एक खिलोना खरीदना चाहता है जिसके कीमत 45 रुपे है खिलोना खरीदने के बाद उसके पास कितने रुपे बचे होंगे तो यहां हम लिखेंगे रुपे बचेंगे पुस्त के हैं और उसकी बेशन के पास तो उसके पास अपनी बेन चे कितनी पुस्तके अधिक हैं तो लिखेंगे सीमा के पास अधिक पुस्तके कितनी हैं देखो सोडा हैं बेन के पास तेरा हैं तो तीन अधिक हैं अगला है छे का एक चरवाए के पास 56 बेड़ें 12 गाएं और 24 वक्रियां हैं तो बताईए उसके पास कुल कितने पसू हैं कुल पसू बराबर 56 बेड़ें 12 गाएं और 24 वक्रियां इनको जोड़ देंगे 4 और 2, 6, 6, 12 का 2 आसल की एक, दो और एक, तीन, तीन, और पाँच, आठ और एक आसल की नो बाण में पसू है अगला है साथ का स्वाल एक व्यापैरी के पास 84 बोरी बाजरा था उसमें से उसने 52 बोरी बाजरा बेच दिया व्यापैरी के पास कितने बोरी बाजरा बचा बाजरा बच्चा बराबर 84 में से 52 बेच दिया तो घटा देंगे 4 में से 2 गए 2 8 में से 5 गए 3 32 बोरी बाजरा बच गया आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक जरूर करना वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद है